हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ ककड़ी की एकदम ऐसी नई recipe, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। क्या है, इस मौसम में ककड़ी आ भी रही है और ये सब्जी खा खा कर एक ही तरीके से बोर हो गए हो तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। माप तोल कर बनाएंगे और परफेक्ट बनाएंगे और टेस्टी भी। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। ककड़ी की एकदम नई recipe बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक केजी ककड़ी ली है। उसी के अकॉर्डिंग अपन सारा मेजरमेंट देखेंगे। इसके मसाले के लिए, प्यूरी बनाने के लिए, पेस्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ छः सात प्याज बड़ी साइज़ के और सात आठ टमाटर लेंगे। सलाद वाले टमाटर लेने हैं आपको, गोल वाले टमाटर नहीं लेने हैं। उसका रीज़न ये है कि जो अपन प्यूरी पेस्ट बनाएंगे वो परफेक्ट बनेगा, सही बनेगा, टेस्टी बनेगा। और गोल वाले टमाटर से क्या है, खट्टा ज़्यादा हो जाएगा, पानी पानी सा ऐसे रहेगा recipe में। इसी वजह से हो सके आपके पास पॉसिबल तो सलाद वाले टमाटर लीजिएगा। छः सात हरी मिर्च और एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा। आपकी हरी मिर्च ज़्यादा स्पाइसी हो तो आपको कम क्वांटिटी में ऐड करना है, स्पाइसी ना हो तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। इन तीनों का अलग-अलग पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए मैंने तीनों का पेस्ट बना लिया है। हरी मिर्च अदरक का एक जगह पेस्ट बना लिया है, टमाटर की अलग से प्यूरी बना ली है और प्याज को अलग से ग्राइंड कर लिया है। आपके पास अगर प्याज लाल प्याज हो तो आप उन्हें भी ग्राइंड कर सकते हो, सफ़ेद हो तो सफ़ेद भी। मेरे पास ये सफ़ेद वाले ऑनियन थे तो मैंने उनको ग्राइंड किया है। कुछ लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि उनका जो पेस्ट प्यूरी होती है टमाटर की वो इतना डार्क कलर नहीं छोड़ती है। मैंने जो टमाटर लिए हैं पके हुए लाल टमाटर लिए हैं तो प्यूरी देखिए बिल्कुल रेड बनी है। गैस ऑन करके एक चिकनी कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है दो टेबल स्पून। दो बड़े चमचे मैंने तेल के क्यों लिए हैं, क्योंकि अपन ने पेस्ट तैयार किया है उनमें ऑयल ज़्यादा लगेगा। गर्मियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है तो कोई गर्म मसाले लेने की ज़रूरत नहीं है। जीरा और राई लेंगे। तेल अपना अच्छे से गर्म हो चुका है। इतना अच्छे से गर्म होना चाहिए जैसे ही डाले तड़कना स्टार्ट हो जाए, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है। डालते ही तड़कना स्टार्ट हो गए हैं। जब ये तड़क जाए तब अपन इसमें लहसुन ऐड करेंगे क्रश किए हुए। सात आठ लहसुन मैंने क्रश कर लिए हैं और लहसुन भी ये देखिए फ्राई हो चुके हैं। जो अपन ने प्याज वाली प्यूरी तैयार की है वो सारे के सारे इसमें ऐड करेंगे। पेस्ट वाली सब्जी में अगर अपन ऑयल कम डालते हैं तो क्या होता है, जो अपन ने प्याज की प्यूरी तैयार की है वो बार बार पेंदे के चिपकती है कम तेल होने की वजह से। बार बार पेंदे के ना चिपके और खिली खिली सब्जी बने, इसके लिए मैंने थोड़ा सा आपको ऑयल ज़्यादा लेने के लिए कहा है और इन्हें पका लेंगे।
और जो अपन ने ककड़ी लिए है गुनगुने पानी में ऐड करके थोड़ा सा मैं नमक ऐड कर रही हूँ। क्या होता है मार्केट में आती है तो इनमें दवाई वगैरह का छिड़काव रहता है तो वो विषैले तत्व नष्ट हो जाते हैं गुनगुने नमक पानी में ऐसे अच्छे तरीके से वॉश करने से। आप ऐसे भी वॉश कर सकते हो और सिंपल पानी से भी धो सकते हो। धो लेने के बाद ये देखिए आगे वाला और पीछे वाला पार्ट इसका वेस्ट पार्ट होता है। जितना हाथ में आए उतना आप बंच लेकर ऐसे एक साथ कट कर सकते हो ये वेस्ट पार्ट, और एक एक भी कट कर सकते हो। एक बात आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ककड़ी थोड़ी क्या है, कुछ कुछ ककड़ी कड़वी आ जाती है तो आप थोड़ा सा टेस्ट कर लीजिएगा सारी ककड़ी का। जो मैंने आगे वाला पार्ट कट किया है सभी ककड़ी का मैंने टेस्ट कर लिया है, इनमें से कोई भी कड़वी नहीं है तो मैं सारी की सारी ककड़ी कट कर लूँगी। ना आपको ज़्यादा छोटी साइज़ में कट करनी है, ना ही बड़ी साइज़ में आपको कट करना है, मीडियम साइज़ में आपको सारी ककड़ी कट कर लेना है। ककड़ी कट कर लेने के बाद एक बर्तन में उतना पानी लेंगे कि सारी ककड़ी डूब जाए। नीचे से गैस ऑन करके इसमें हाफ चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक ऐड करेंगे और हाफ चम्मच टर्मरिक पाउडर। ज़्यादा भी ऐड नहीं करना है वरना क्या होगी, ज़्यादा ही रेड कलर की हो जाएगी। और मिक्स करके इन्हें बॉईल कर लेंगे। आप बॉईल की जगह फ्राई भी कर सकते हो। इससे क्या होगा, एक तरफ तो अपनी ककड़ी बॉईल हो जाएगी, दूसरी तरफ अपना ये मसाला पेस्ट पक जाएगा, तो दोनों काम साथ में ही होते रहेंगे। और अपना प्याज वाला मसाला पककर तैयार हो चुका है। ऐसे हल्के से ब्राउन ब्राउनी हो जाए, क्रिस्पी क्रिस्पी से, तभी आप इसमें ऐड कीजिएगा हरी मिर्च वाला पेस्ट। दो तीन मिनट तक इसे भी पकाएंगे। दो तीन मिनट बाद में ये पककर तैयार हो चुका है। अब इसमें जो अपन ने टमाटर की प्यूरी तैयार की है वो सारे के सारे इसमें ऐड कर देंगे। इसमें बुलबुले उठे उससे पहले अपन सारे मसाले फटाफट से ऐड कर लेंगे। एक चम्मच टर्मरिक पाउडर, मैं दो चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ क्योंकि मेरी जो लाल मिर्च पाउडर है बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं है। आपकी तीखी हो तो आप कम क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा। एक चम्मच नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हो। अब देखिए इसमें बुलबुले उठने लग गए हैं। पहले अपन एक बार इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे मसालों को और एक प्लेट लेकर इसे ढकेंगे क्योंकि बुलबुले उछलकर बाहर आएंगे इसी वजह से, और इन्हें पकाएंगे। और ये देखिए अपने टमाटर की प्यूरी पककर तैयार हो चुकी है। जो अपन ने ऑयल डाला है वो ऊपर आ चुका है, जाली जाली पड़ने लग गई है, ऐसे दिख रहा है ना आपको। ऐसे आपको प्यूरी को पकाना है। कुछ लोगों का मानना होता है कलर फॉल्ट हो जाता है। यहाँ पर जो प्यूरी मैंने बनाई है उसका बिल्कुल भी कलर फॉल्ट नहीं हुआ, उतनी ही डार्क कलर की बनी है। ककड़ी अपनी बॉईल हो चुकी है, इसका पानी निकाल कर इसे ठंडा करेंगे। और अपनी जो टमाटर की प्यूरी पक चुकी है उसमें एक कटोरी फ्रेश छाछ की ऐड करेंगे। बिल्कुल भी आपको खट्टी ऐड नहीं करना है। आप छाछ की जगह पानी भी ले सकते हो और लीव भी कर सकते हो छाछ को।
और कसूरी मेथी ऐड करेंगे और ऐसे कंटिन्यू स्टार करते हुए इन दोनों को पकाएंगे। बॉईल की हुई ककड़ी में भी आपको फाइव स्टार होटल जैसा टेस्ट आएगा। और ये देखिए अपनी ककड़ी ठंडी हो चुकी है, इसका ऐसे पानी निकाल लेंगे दोनों हाथ के बीच में रख कर। छाछ अपनी पक चुकी है, अब इसमें अपन ऐड करेंगे ये ककड़ी। मैंने बॉईल की है, थोड़ी कचकची ना रहे इसी वजह से मैं इनका ऐसे थोड़ा सा पानी निकाल रही हूँ। सारी ककड़ियों का ऐसे पानी निकाल कर इसमें ऐड करेंगे। और ककड़ी मिक्स करते ही मैंने नीचे से गैस बंद कर दिया है। और ये लीजिए अपनी टेस्टी सी हम्म, सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। ना फ्राई करने की ज़रूरत पड़ी ना और कुछ करने की ज़रूरत पड़ी। अपन ने जो टेस्टी सी ये सब्ज़ी बनाई है उसे मैं एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और टेस्ट करेंगे कि ये वाकई में टेस्टी बनी है कि नहीं बनी है। रोटी, परांठे, पूड़ी सभी के साथ ये टेस्टी लगेगी। फेस्टिवल पे भी आप बना सकते हो। और ये देखिए मैं टेस्ट करने वाली हूँ, हम्म, मज़ा आ गया। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा।